कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, ये गाना जब अमिताभ सर ने गाया था तब तो मैं पैदा नहीं हुई थी, लेकिन आज ये गाना सुन के मुझे एक ख्याल जरूर आता है। kangana ranaut इस लेवल की एक्टिंग करने के बाद भी मैडम की फिल्म्स ऑडियंस तक पहुंचती क्यों नहीं है? वो एक्टर जिसके लिए तालियों का शोर कभी कम नहीं पड़ना चाहिए, उसकी फिल्मों में थिएटर्स खाली कैसे रह जाते हैं? लेकिन रात गई सो बात गई, हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं और kangana ranaut इज बैक फिर से ऑडियंस को उनकी गलती का एहसास कराने। emergency फिल्म से kangana ranaut का फर्स्ट लुक रिवील किया गया है, जिसमें मैडम इंदिरा गांधी का कैरेक्टर प्ले करते हुए नजर आ रही हैं। अब आप बोलोगे मैं बढ़ा चढ़ा के बोल रही हूँ, लेकिन सिर्फ एक मिनट के teaser में आज तक किसी भी एक्ट्रेस का इस लेवल का परफॉर्मेंस नहीं देखा होगा आपने। आई चैलेंज। मतलब kangana ranaut कहाँ है, मुझे तो नहीं दिखी, सिर्फ इंदिरा गांधी से मुलाकात हुई मेरी। बॉस ये आवाज के साथ मुझे नहीं पता कंगना ने क्या किया, लेकिन ये वॉइस ट्रांसफॉर्मेशन अनबिलीवेबल है। अगर teaser में सीन्स नहीं होते, सिर्फ आवाज आती तो भरोसा करना मुश्किल हो जाता कि ये kangana ranaut हैं। सिर्फ आवाज नहीं, बंदी की पूरी बॉडी लैंग्वेज ही बदल गई है। सिर्फ डायलॉग को बोलना नहीं, उसको किस तरीके से बोलना है, डायलॉग डिलीवरी, उस पर भी इतनी ज्यादा मेहनत करना, बॉस इसको बोलते हैं ट्रू एक्टिंग। दूसरी तरफ आज ही janhvi kapoor की फिल्म good luck jerry का trailer भी रिलीज हुआ है। वहां बंदी एक नॉर्मल एक्सेंट को पकड़ने तक में बुरी तरह फेल साबित हुई। मतलब एक बनी बनाई फिल्म रीमेक में भी एक्टिंग सही ढंग से नहीं हो पा रही है, जहां पहले से ही पता है कौन सा सीन किस तरीके से करना है। दूसरी तरफ कंगना ने अपनी फिल्म के लिए खुद की असली पहचान को गायब सा कर दिया है। आवाज, चेहरा, बॉडी लैंग्वेज, खुद को एक नया इंसान ही बना दिया। अब वक्त आ गया है ऑडियंस का एक एक्टर और एक एक्टर बनने की एक्टिंग करने वाले इंसान के बीच में डिफरेंस समझने का। बाकी समझदार को इशारा काफी है। और teaser के एंड में स्क्रीन पे जब लिखा आया ना film by kangana ranaut, I was shocked. बोले तो इस emergency फिल्म में एक्टर, प्रोड्यूसर और डायरेक्टर तीनों रोल कंगना के ही हैं। वैसे इंटरेस्टिंग होगा ये चीज देखना कि कंगना की फिल्म इंदिरा गांधी को एज हीरो प्रेजेंट करती है या फिर पावर एडिक्ट जिसने देश को emergency में फंसा दिया अपने पर्सनल रीजंस के लिए। आपको पता ही होगा ना, कंगना इन पॉलिटिक्स रहती है काफी ज्यादा एक्टिव और सिनेमा का हमेशा से राजनीति के साथ इनडायरेक्ट कनेक्शन रहा है। अच्छा लगा ये देखकर कि कंगना ने सिनेमा को पॉलिटिक्स के ऊपर रखकर इंदिरा गांधी का कैरेक्टर करने का फैसला किया। इंदिरा गांधी को इंडियन हिस्ट्री में one of the most powerful women बोला जाता है और इस teaser को देखने के बाद ऐसा लग रहा है फिल्म रिलीज होते ही शायद kangana ranaut को इंडियन हिस्ट्री में one of the most powerful actor बोला जाएगा। बस डर इस बात का है कि उनकी पिछली फिल्मों की तरह अगर emergency फिल्म को भी सही तरीके से मार्केट करके ऑडियंस तक नहीं पहुंचाया गया तो इस फिल्म का हाल भी धाकड़ जैसा हो सकता है। सिर्फ अच्छी फिल्म बना लेना ही काफी नहीं होता, उसको बेचना भी तो आना चाहिए। वैसे इस बार उम्मीद ज्यादा है क्योंकि फिल्म को खुद कंगना डायरेक्ट प्रोड्यूस कर रही है, तो शायद फिल्म को प्रमोट करने की कोई स्पेशल स्ट्रेटेजी भी बनाई जाएगी। चलिए भैया, अब मेरी बातें बहुत हुई, आप बताओ kangana ranaut को ऑडियंस की तरफ से एक और मौका मिलेगा या फिर हम मीडिया और पीआर में फंसकर जेरी को गुड लक विश करके खुद को कूल समझने की गलती करेंगे? Kangana ranaut as Indira Gandhi perfect casting या फिर हड़बड़ी में गड़बड़ी होने के चांसेस ज्यादा लगे आपको? सच सच बता दो जो भी फील हुआ नीचे कमेंट मार के। बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.